हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं bearish spike candles के बारे में। जैसा कि आपको नाम से ही पता है, bearish spike candle हमें BEARISH MOMENTUM को EARLY IDENTIFY करने में हेल्प करता है, यानी जो BEARISH MOMENTUM आगे आने वाला है उसको यहाँ पे हम काफ़ी पहले आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस कैंडल्स की मदद से। यहाँ पे आपको एक वर्ड देखने को मिलेगा स्पाइक, तो यहाँ पे हम स्पाइक खोजेंगे कैंडल्स में और उसके बेसिस पे हम जो गिरावट आएगा उसको अर्ली प्रेडिक्ट कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे आपको चार्ट से थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा, इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर हम लाइव चार्ट पे चलेंगे और डिफरेंट एग्जांपल हम देखेंगे इन सारे कैंडलस्टिक का। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें अपसाइड मोमेंटम को आइडेंटिफाई करना, यानी बुलिश मोमेंटम को आइडेंटिफाई करना, और उसके बाद हमें वैसा कैंडल फाइंड करना जहां पे हमें टॉप में अच्छा खासा टेल देखने को मिले, काफी बिग टेल देखने को मिले। उसके बाद हमें क्या फाइंड करना, उसके बाद हमें देखना है कि इस कैंडल का जो बॉडी है वो ज़्यादा बिग बॉडी नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल बॉडी है, तो इसी तरह का बॉडी खोजना पड़ेगा और नीचे में ज़्यादा बिग टेल नहीं होना चाहिए, टेल नहीं होना चाहिए या फिर छोटा सा टेल होना चाहिए, इतना बड़ा तक टेल चलेगा, इससे ज़्यादा बिग टेल नहीं होना चाहिए। ये तीनों कैरेक्टरिस्टिक को सेटिस्फाई करेगा तो ये आपका क्या बन जाएगा, bearish spike candle बन जाएगा। अब इसके बाद जनरली क्या होगा, इसके बाद जनरली हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, क्योंकि हमें बता रहा है कि आगे आने वाले टाइम में BEARISH MOMENTUM आने वाला है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके हाईएस्ट पॉइंट को एज ए एसएल यूज करेंगे, यानी यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बनेगा, और इसका लोएस्ट पॉइंट जैसे ही ब्रेक करेगा हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, और एंट्री किस तरफ लेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और हम टारगेट प्राइस कहाँ पे रखेंगे, प्रीवियस स्विंग हाई या स्विंग लो जो भी होगा वहाँ पे हम टारगेट प्राइस रखेंगे। जनरली जहाँ से अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट होता है वो हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा टारगेट प्राइस। ये सब मैं आपको चार्ट पे ले जाके और भी डिफरेंट तरीके से डिफरेंट एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा। और यहाँ पे हमने bullish spike candle के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, जिसमें ये जो टेल है ये आपको नीचे साइड की तरफ देखने को मिलता है। अगर हम bullish spike candles की बात करें तो यहाँ पे आपको इस तरह का कैंडल देखने को मिलेगा। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका bearish spike candle ही है, लेकिन इसका कलर आपको ग्रीन है। मतलब यहाँ पे आपको एक आइडिया तो जरूर मिल गया होगा कि यहाँ पे कैंडल कलर से हमें कोई मतलब नहीं है, कैंडल कलर चाहे रेड हो ग्रीन हो, हमें ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों का कैरेक्टरिस्टिक सेम है। अब कॉन्सेप्ट क्या है, दोनों का सेम कॉन्सेप्ट है। नीचे से बायर्स आ रहे हैं अपसाइड की तरफ, और जैसे ही बायर्स इस लेवल तक पहुंचे क्या हुए, बायर्स यहाँ पे कमजोर हो गए, वो यहाँ पे वीक हो गए हैं। उसके बाद क्या किया है, उसके बाद यहाँ पे सेलर्स ने स्ट्रेंथ गेन किया है और सेलर्स स्ट्रेंथ गेन करने के साथ साथ एक और काम किया है, वो मार्केट को काफी हद तक अपने कब्जे में ले लिया, मार्केट को कंट्रोल कर लिया है। और जब मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में तो क्या होगा, प्राइस का मोमेंटम नीचे साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे काफी सिस्टमेटिकली पावर ऑफ ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स, और ये कैंडलस्टिक हमें वही बता रहा, पावर ऑफ ट्रांसफर का ये हमें कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा है, ये हिंट बता रहा है कि यहाँ पे पावर ऑफ ट्रांसफर हुआ है, आगे सेलर्स हावी होते हुए दिखेंगे। और इसके बाद आपका सेलर्स हावी होते हैं और प्राइस यहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट होता है। तो इसके बेसिस पे आप रिवर्सल को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चार्ट पे चलते हैं और इस कैंडलस्टिक को समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि different type of bearish spike candle क्या होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको different types of bearish spike candle देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कैंडल कलर से हमें कोई मतलब नहीं है, कैंडल कलर चाहे रेड हो या फिर ग्रीन हो, इन सब का कैरेक्टरिस्टिक सेम रहेगा। ये सब इंडिकेट करता है कि पावर का शिफ्ट हो रहा है, पावर का ट्रांसफर हो रहा है फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स, यानी मार्केट पहले बायर्स के कंट्रोल में था, वो कंट्रोल अब सेलर्स के अंदर जा रहा है, यानी मार्केट अपना ट्रेंड चेंज करने वाला। और इस सब के जरिए हम अर्ली BEARISH MOMENTUM को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी गिरावट को पहले आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलिए चार्ट पे चल के इन सबको डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका सिप्ला का डेली वाला चार्ट है। अब टाइम फ्रेम को लेके मन में डाउट आ रहा होगा, यहाँ पे हम जनरली जितने भी एग्जांपल लिए हैं सबको डेली टाइम फ्रेम में लिया है, क्योंकि यहाँ पे हमें मैच्योर कैंडल चाहिए होता है और सबसे मैच्योर कैंडल हमें मिलता है डेली टाइम फ्रेम में। आप चाहो तो यहाँ पे आवरली टाइम फ्रेम में भी जा सकते हो, लेकिन एक्यूरेसी लेवल थोड़ा सा कम हो जाएगा। इस कैंडल के बेसिस पे जो TRAP बिछाया जाता है उसमें आप फंस सकते हो, तो इसलिए यहाँ पे हमने डेली चार्ट लिया है। और यहाँ पे आपको एक और चीज आइडेंटिफाई करना होगा कि जब भी इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन होगा वो कहाँ पे होगा, वो आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास इसका फॉर्मेशन नहीं हो रहा है तो उसका फिर ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। उसके बेसिस पे हम अर्ली गिरावट को यानी BEARISH MOMENTUM को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। अब देखिए ये जो लेवल है ये आपका क्या काम कर रहा है, ये आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। अब हमें क्या देखना है, अब हमें देखना है कि इसके आसपास कहीं पे BEARISH स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है या नहीं हो रहा। अब देख सकते हैं यहाँ पे ये जो कैंडल है ये आपका परफेक्ट BEARISH स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन किया है, जिसका कलर आपका रेड है। और कैंडल के कैरेक्टरिस्टिक्स को भी देखते चलेगा। मैं यहाँ पे आपको ढेर सारा एग्जांपल बताऊंगा, सारे एग्जांपल में आपको कैंडल थोड़ा बहुत अपना कैरेक्टर चेंज होता हुआ दिखेगा, कैंडल का शेप साइज चेंज होता दिखेगा, लेकिन जो बेसिक चीज मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो चीज यहाँ पे आपको सेम दिखेगा। उससे पहले अपसाइड होना चाहिए, अप ट्रेंड होना चाहिए, उससे पहले अप ट्रेंड है।
उसके बाद क्या होना चाहिए, यहाँ पे ऊपर में लॉन्ग टेल होना चाहिए, ऊपर में लंबा टेल है, बॉडी साइज छोटा होना चाहिए, बॉडी साइज छोटा है, नीचे में ज़्यादा बड़ा टेल नहीं होना चाहिए, नीचे में ज़्यादा बिग टेल नहीं है। मतलब ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को फुलफिल कर रहा है। यानी अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे, इसके हाईएस्ट पॉइंट को हम एसएल के रूप में काउंट करेंगे और इसके लोएस्ट पॉइंट को जैसे ही ब्रेक करेगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और एंट्री किस तरफ लेंगे, एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। यानी यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं लगभग आपका 965 के लेवल पे सिप्ला में हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और उसके बाद टारगेट प्राइस की बात करें तो बोला था प्रीवियस स्विंग लो जो भी होगा, तो पहला स्विंग लो ये है, यानी फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा मेरा 940 का। दूसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो दूसरा टारगेट प्राइस आपका ये लेवल होगा जो कि आपका होगा 920 का। तीसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो तीसरा टारगेट प्राइस आपका इस लेवल पे हो जाएगा, लगभग आपका 900 करीब होगा। यानी तीनों टारगेट प्राइस को इसने हिट किया। फर्स्ट टारगेट प्राइस अगर हम ले लें तो लगभग आपका ये 25 पॉइंट का प्रॉफिट दिया। 25 पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब हो गया आपका लगभग तीन परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे आपको मिल गया। ओवरऑल अगर हम बात करें तो लगभग आपको लगभग 65 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। अगर हम तीसरा टारगेट भी यहाँ पे हिट हो जाता है तो 65 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे आपको सेवन परसेंट तक का रिटर्न आसानी से मिलता हुआ दिखा है। तो इसके बेसिस पे अगर आप स्टॉक्स में करते हैं ट्रेडिंग तो यहाँ पे आप थ्री परसेंट टू टेन परसेंट तक के प्रॉफिट के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो देख सकते हैं एक ट्रेड में मुझे कितना ज़बरदस्त प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। और इस तरह का एग्जाम्पल आपको और भी मिल जाएंगे, यहाँ पे मैं आपको और भी एग्जाम्पल बताता हूँ। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको गौर कर लेना है, देखिए यहाँ पे भी आपको बियरिश स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, लेकिन इसके आसपास कोई रेजिस्टेंस लेवल नहीं है, इसका फॉर्मेशन लगभग आपका सपोर्ट लेवल के पास हुआ है। तो इसके बेसिस पे हम यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं लेंगे। अगर ये इंडिपेंडेंट कहीं पे फॉर्मेशन होता, अगर बाई चांस यहाँ पे बियरिश स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन नहीं होता और डायरेक्ट आपका यही एक बियरिश स्पाइक कैंडल बनता तो इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेते, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्मेशन बहुत जरूरी है। उसके बाद अगला एग्जाम्पल हम यहाँ पे खोजते हैं। देखिए यहाँ पे भी आपका क्या है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं ताकि आपको यहाँ पे सारा कुछ क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए ये आपका एक रेजिस्टेंस जोन बना है। अब रेजिस्टेंस जोन के आसपास यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे तो ये भी आपका ग्रीन कलर का बियरिश स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, वो भी कहाँ पे, रेजिस्टेंस लेवल के आसपास, और रेजिस्टेंस लेवल के आसपास बना है तो इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसके बेसिस पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ पे हमें क्या देखना, ऊपर में लॉन्ग टेल होना चाहिए, ऊपर में यहाँ पे आपको लॉन्ग टेल क्लियर कट दिख रहा होगा, नीचे में छोटा सा टेल है, ज़्यादा बिग टेल नहीं है, चलेगा, और बॉडी साइज भी छोटा सा है, मतलब इसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं। और इससे पहले आपका अप ट्रेंड है।
तो हम सेल कब करेंगे, जैसे ही इसके लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा यहाँ पे हम सेल पोजीशंस एग्जीक्यूट करेंगे और ये हमारा एसएल के रूप में काउंट करेगा, एसएल के रूप में काम करेगा। और पहला टारगेट प्राइस हमारा ये लेवल हो जाएगा जिसको इसने आसानी से हिट किया, दूसरा टारगेट प्राइस को इसने हिट नहीं किया। आगे हम देख लेते हैं कि दूसरा टारगेट प्राइस यहाँ पे हिट हुआ या नहीं हुआ, हिट नहीं हुआ है। यानी इस पॉइंट से मुझे कितना प्रॉफिट मिलेगा, लगभग यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे वो आपका 950 करीब सेल साइड की तरफ जाएंगे। प्रॉफिट बुक करना होगा मेरा लगभग 900 के लेवल पे, यानी यहाँ पे मुझे 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। 50 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे लगभग आपका 5% टू 6% का प्रॉफिट यहाँ पे मुझे आसानी से मिलता हुआ दिखा है। तो मैंने आपको क्या बोला था, मिनिमम आपको 3% का प्रॉफिट मिलेगा और यहाँ पे आपको 10% तक का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख सकता है। और यहाँ पे आपको लगभग 5 टू 6% का प्रॉफिट मिला, ज़्यादा टाइम नहीं लिया। अगर हम डेज काउंट करें तो लगभग आपको 1 2 3 4 5 6 7 सेवन ट्रेडिंग सेशन में आपको लगभग 5 से 6% का प्रॉफिट दे दिया, जो कि बड़ी बात है। ज़्यादा टाइम के लिए आप मार्केट में बने भी नहीं रहे हैं। और ये ध्यान रखना है, ये जो काम कर सकते हैं आप एफ एन ओ स्टॉक्स में ही कर सकते हैं, क्योंकि आप सिर्फ इंट्राडे में सेल कर सकते हो, डिलीवरी में सेल नहीं कर सकते हो। तो ये एफ एन ओ स्टॉक्स हमने पिक किया, उसी स्टॉक्स में आप ये सारा काम कर सकते हो। चाहे आप इसके बेसिस पे ऑप्शंस में ट्रेड लेना तो वो भी ले सकते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड लेना है तो वो भी ले सकते हो। ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड लेना चाह रहे हैं, जैसे इस लेवल पे हुआ है, तो आपको एट द मनी 950 के आसपास वाला जो भी स्ट्राइक प्राइस हो उसका पुट ऑप्शंस यहाँ पे आपको बाय कर लेना है। इस तरीके से आप ऑप्शंस में भी इसके बेसिस पे ट्रेड पोजीशंस ले सकते हैं। जरूरी नहीं है कि सिर्फ आपको फ्यूचर्स में ही लेना, ऑप्शंस में भी आप सही strike price at the money या फिर slightly in the money strike price select करके ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पिछला कैंडल का साइज शेप कुछ और था, यहाँ पे शेप साइज कुछ और है। तो जो मैंने आपको डिफरेंट कैंडल्स बताए थे उसके बेसिस पे यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये भी आपका एक रेसिस्टेंस जोन बना है और इसके आसपास क्या हुआ है, इसके आसपास एक आपका बियरिश स्पाइक कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और उससे पहले अप ट्रेंड है और रेंज बाउंड ट्रेंड है। तो रेंज बाउंड ट्रेंड के बाद भी अगर ये बनता है तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है। निगेटिव ट्रेंड के बाद इसका फॉर्मेशन नहीं होना चाहिए। रेंज बाउंड ट्रेंड के बाद बनता है तो ये भी दिखा रहा है कि मार्केट का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन फेज चल रहा है, डंपिंग चल रहा है और ये कैंडल फॉर्म किया मतलब बहुत जल्द यहाँ पे गिरावट देखने को मिलने वाला है। तो उसके बाद इसके हाईएस्ट पॉइंट को हम एज ए एसएल के रूप में काम करेंगे, लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करते सेल साइड की तरफ जाएंगे और प्रीवियस स्विंग लो जो इसके आसपास है ये हमारा क्या बन जाएगा, पहला टारगेट प्राइस जिसको इसने आसानी से हिट कर दिया है और दूसरे टारगेट प्राइस जो कि होगा उसको हिट नहीं किया। तो यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं लगभग आपका 1025 से स्लाइटली ऊपर, यानी हम इसी को ले लेते हैं। उसके बाद जो टारगेट प्राइस है लगभग आपका 925, यानी यहाँ पे भी लगभग आपका 100 पॉइंट, यानी यहाँ पे भी लगभग आपका 10% तक का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। मैंने बोला था कि यहाँ पे आपको 10% तक का प्रॉफिट मिल जाएगा और इस ट्रेड में आपको 10% का प्रॉफिट मिला है। यहाँ पे टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगा है लेकिन फिर भी आपको 10% का प्रॉफिट मिला, जो कि आसान बात नहीं होता। और ऑप्शंस में अगर आपको 10% का प्रॉफिट मिल जाता है तो वहाँ पे आपको यही प्रॉफिट कन्वर्ट होता हुआ दिखेगा, 50 to 60% profit on your capital.
तो इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल है, मैं सिप्ला में भी बता देता हूँ, टाइम टू टाइम इस तरह का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये भी आपका क्या है, रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया और यहाँ पे भी इस तरह का कैंडल स्टिक का फॉर्मेशन देखने को मिला है, जिसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ आसानी से जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको और एग्जांपल बताता हूँ। यहाँ पे हम अदानी पोर्ट्स के डेली चार्ट पे आते हैं, देख सकते हैं अदानी पोर्ट्स का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी ये जो आपका है ये क्या बना है, ये आपका रेसिस्टेंस जोन बना है और रेजिस्टेंस जोन के आसपास क्या फॉर्म हुआ है, bearish spike candle फॉर्म हुआ। इसके हाईएस्ट पॉइंट को हम एसएल रखेंगे, ये ब्रेक करते हैं, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा, यानी अच्छा खासा गिरावट दिखा है। यहाँ पे अगर हम परसेंटेज की बात कर लें, उससे पहले कैंडल देखिए, कैंडल कलर रेड है और यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैंडल देखने को मिल रहा है। मैंने आपको पीपीटी बताया था कि आपको bearish spike candle जो बहुत तरीके का हो सकता है, बस आपको उसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, कैरेक्टर है, वो मैच करना, उसके बाद कैंडल कलर पे नहीं जाना और यहाँ पे आपको ज़्यादा वॉल्यूम पे भी ध्यान नहीं देना। ध्यान दे देंगे तो अच्छी बात है, नहीं तो नहीं भी इग्नोर कर देंगे वॉल्यूम को, फिर भी ज़्यादा कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, लगभग आपका 760 करीब सेल साइड की तरफ जा रहे हैं और जो प्रॉफिट बुकिंग होगा पहला मेरा इस लेवल के आसपास होगा, यानी लगभग आपका 700 करीब प्रॉफिट बुकिंग होगा, यानी 60 पॉइंट का प्रॉफिट हम यहाँ पे ले रहे हैं और परसेंटेज टर्म्स में देखें तो लगभग 7 टू 8% का प्रॉफिट यहाँ पे आपको आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे और एग्जाम्पल हमारे सामने एक्सिस बैंक का भी एग्जाम्पल है और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपका एक रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पे आपका ये bearish spike candle का फॉर्मेशन किया और इसके बेसिस पे यहाँ पे हम आसानी से सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। अभी जो गिरावट है वो आपको कंटिन्यू है, ये आगे भी देखने को मिल सकता है। तो जो लोग यहाँ पे लेट हो गए, अब यहाँ पे आपको एंट्री नहीं लेना। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि इसको आपने लेट आइडेंटिफाई किया। जैसे हमें सेल साइड की तरफ जाना था इस लेवल पे, यानी लगभग आपका कितना लेवल बन जाता 670 के आसपास। अभी प्राइस आपका 660 करीब आ गया, यानी 10 पॉइंट के करीब इसने ऑलरेडी दे दिया। 10 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे आपको लगभग डेढ़ परसेंट से दो परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे आपको आसानी से मिल गया है। अब यहाँ पे आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं, लेकिन इसके बाद यहाँ पे आप थोड़े से लेट हो गए, यहाँ पे लेट एंट्री नहीं लेना है। बस आपको अगली बार वेट करना, अगर इस तरह का फॉर्मेशन आया या इस रेजिस्टेंस के पास आके ऐसा ही फॉर्मेशन किया तो आप जा सकते हैं सेल साइड की तरफ, अदरवाइज आपको नहीं जाना। लेट एंट्री यहाँ पे नहीं लेना, लेट एंट्री लेंगे तो हो सकता है कि TRAP में आप फंस सकते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान देना कि अगर यहाँ पे नीचे में भी हमें टेल देखने को मिल जाए तो फिर इसको इग्नोर कर देना, वो आपका डोजी कैंडल बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे जो कैरेक्टरिस्टिक्स है रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए, बॉडी साइज ज़्यादा बिग नहीं होना चाहिए और ऊपर में हमें अच्छा खासा टेल दिखना चाहिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ऊपर में टेल देखने को मिल रहा है, अगर नीचे में भी हमें इस तरह का टेल देखने को मिल जाएगा तो यहीं पे हम इसको इग्नोर कर देंगे। तो उम्मीद करते हैं इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है सारा कुछ समझ में आ गया होगा और इसके बेसिस पे जो ट्रेड लेना वो काफ़ी सिंपल है। तो मैं जो सारा आपको स्ट्रेटजी बताता हूँ सिंपल तरीके से बताता हूँ ताकि उसका जो एग्जीक्यूशन है वो आप आसानी से कर सके। और एग्जीक्यूशन में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या नहीं तो कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, या नहीं तो कॉल भी कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।